यहेच्केल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याई 34 यहोवा का यह वचन मेरे पास पहुचा। हे मनुश्री के संतान, इस्रायल के चर्वाहो के विरुध्ध भविश्वाने करके उन चर्वाहो से कहा। परमेश्वर यहोवा यो कहता है। हाई, इस्रायल के चर्वाहो पर जो अपने-पने पेट भरते हैं, क्या चर्वाहो को भेडबक्रियों का पेट न भरना चाहिए। तुम लोग चर्वी खाते, उन पहिनते और मूटे-मूटे पश्वों को काटते हो। परन्तु भेडबक्रियों को तुम नहीं चराते। तुमने बिमारों को बलवान न किया, न रोगियों को चंगा किया, न घायलों के घाओ को बांधा, न निकाले हुई को फेर लाए, न खोई हुई को खोजा, परन्तु तुमने बल और जबरदस्ति से अधिकार चलाया है। वे चरवाहे के न होने के कारण तीतर भीतर हुई, और सब वनपश्यों का आहार हो गई। मेरी भेडबक्रिया तीतर भीतर हुई है। वे सारे पहाडो और उचे उचे तीलो पर भटकती है। मेरी भेडबक्रिया सारी पूत्वी के ऊपर तीतर भीतर हुई, और न तो कोई उनकी सुधी लेता था, न कोई उनको धूंडता था। इस कारण हे चरवाहो यहोवा का वचन सुनो। परमिश्वर यहोवा की यहवानी है। मेरे जीवन की सुधी नहीं ली और मेरी भेडबक्रिया जो चरवाहों के न होने के कारण सब वनपश्यों का आहार हो गई। और इसलिए कि मेरे चरवाहों ने मेरी भेडवक्रियों की सूधी नहीं ली, और मेरी भेडवक्रियों का पेट नहीं, अपना ही अपना पेड भरा. किस कारण हे चरवाहों, यहोवा का वचन सुनों, परमिश्वर यहोवा यो कहता है, देखो, मैं चरवाहों के विरुद्ध हूँ, और मैं उनसे अपनी भेडवक्रियों का लेखा लूँगा, और उनको फिर उन्हें चराने न दूँगा, वे फिर अपना-पना पेट भरने न पाएंगे, मैं अपनी भेडवक्रिया उनके मुहस से छुड़ाऊंगा, कि आगे को वे उनका आहार न हो, क्योंकि परमिश्वर यहोवा यो कहता है, देखो, मैं आप ही अपनी भेडवक्रियों की सूधी लूँगा, और उन्हें ढूंदूंगा, जैसे चरवाहा अपनी भ उन सब स्थानों से निकाल ले आऊंगा, जहां जहां वे बादल और घोर अंधकार के दिन तीतरवीतर हो गई हो, और मैं उन्हें देश-देश के लोगों में से निकालोंगा, और देश-देश से एकठा करूंगा, और उन्हीं की निजभुमी में ले जाऊँगा, और इस् ऐस्रेयल के उच्छी हर्याली में पैठा करेंगी, और इस्रेयल के पहाडों पर उत्तम से उत्तम चराई चरेंगी. मैं आप ही अपनी भेडबकरियों का चरवाहा हूँ, और मैं आप ही उन्हें बैठाओंगा, परमिश्वर यहोवा की यही वानी है, मैं खोई हुई को ढूंडूंगा, और निकाली हुई को फेर लाओंगा, और घायल के घाव बांधूंगा, और बिमार को बलवान करूंगा, और जो मोटी और बलवंत है, उन्हें मैं नाश करूंगा, मैं उनकी चरवाही न्याय से करूंगा, और हे मेरे जुंड, तुमसे परमिश्वर यहोवा यो कहता है, देखो, मैं भेडबेड के बीच और मेंडो और बकरों के बीच न्याय करता हूँ, क्या, तुम्हें यह छो जान पड़ती है, कि तुम निर्मल जल पीलो, और शेश जल को अपने पाव से गंदला कर दो, और क्या, मेरी भेडबकरियों को तुम्हारे पाव से रंदे हुए को चराना, और तुम्हारे पाव से गंदले किये हुए पानी को पीना पड़ेगा, इस कारण परमिश्वर य हुआ उनसे यो कहता है, देखो, मैं आप मोटी और दुबली भेडबकरियों के बीच न्याय करूंगा, और तुम जो सब बिमारों को पांजर और कंधे से यहां तक ढकेलते और सिंग से यहां तक मारते हो, कि वे तीतर बीतर हो जाती है, इस कारण मैं अपनी भेडबकरियो उनको छुडाऊंगा, और वे फिर न लूटेंगी, और मैं भेडबेड के और बकरी बकी के बीच न्याय करूंगा, और मैं उन पर ऐसा एक चरवाहा ठराऊंगा, जो उनकी चरवाही करेगा, वह मेरा दास दावुद होगा, वही उनको चराएगा, और वही उनका चरवाहा होगा, और मैं यहोवा उनका परमिश्वर ठहरूंगा, और मेरा दास दावुद उनके बीच प्रधान होगा, मुझ यहोवा ही ने यह कहा है, मैं उनके साथ शांती की वाचा बांधूंगा, और दुष्ट जंतुओं को देश में न रहने दूंगा, सो वे जंगल में निड बना दूंगा, और मिह को मैं ठीक समय में बरसाया करूंगा, और वे आशिशों की उन पर वर्षा होगी, और मैदान के वर्ख्ष पलेंगे, और भूमी अपनी उपज उपचाएगी, और वे अपने देश में निडर रहेंगे, जब मैं उनके जुए को तोड़कर उन लोग इससे लूटे न जाएंगे, और न वन पश्यू उन्हें फाड़ खाएंगे, वे निडर रहेंगे, और उनको कोई न डराएगा, और मैं उनके लिए महान बारिये उपचाओंगा, और वे देश में फिर भूको न मरेंगे, और न जाती-जाती के लोग फिर उनकी निंदा क करेंगे, और वे जानेंगे कि मैं परमिश्वर यहवा हूँ, उनके संग हूँ, और वे जो इस्रायल का घराना है, वे मेरी प्रजा है, मुझ परमिश्वर यहवा की यही वानी है, तुम तो मेरी भेडबक्रिया, मेरी चराई की भेडबक्रिया हो, तुम तो मनुष्य हो, और मैं तुम्हारा परमिश्वर हूँ, परमिश्वर यहवा की यही वानी है.